Hello my dear students, एक बार फिर से आपका स्वागत करूँगा। और इनफैक्ट आप सोच रहे होंगे कि क्या बात है इतनी लेट, लेकिन कई बार क्या करूँ, काम आप ही देते हैं तो काम करना भी पड़ता है। इनफैक्ट मेरे पास एक बच्चे का मैसेज आया था और मैं भूल गया उस वीडियो को बनाने के लिए। उस बच्चे ने फिर से मुझे रिमाइंडर दिया। Sometimes I am too much occupied और इसी वजह से कई बार भूल जाता हूँ, लेकिन आपका रिमाइंडर मेरे लिए जो है फिर एक, एक फोर्स का काम करते हैं एंड I start working. तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ सोशल मूवमेंट। अगर आपका सोशो का टॉपिक है ये, और इससे पहले एक वीडियो दे चुका हूँ, लेकिन ये क्वेश्चंस उससे बिल्कुल डिफरेंट है क्योंकि मुझे लगा कि सारे क्वेश्चंस कवर नहीं हो पाए थे एक वीडियो में, और यहाँ पर ही जो क्वेश्चन मैंने आपके साथ डिस्कस करने का वो किया है तो they are totally different, और कुछ क्वेश्चन तो उसी फाइल पर बेस्ड हैं जो आपने मुझे भेजी है। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है व्हाट इज डिसेंट। डिसेंट का मतलब आपको बताना है, तो डिसेंट होता है a form of dissatisfaction that people feel about a certain issue and when it comes out openly तब ये प्रोटेस्ट बन जाता है। देखो दोनों के बीच का डिफरेंस भी आ गया। अगर आपसे पूछा जाता है डिसेंट क्या होता है, तो डिसेंट होता है जब आप किसी बात से सेटिस्फाइड नहीं है, लेकिन जब आप इस चीज को ओपनली सामने लेकर आ जाते हैं then it becomes a protest. तो आपके लिए दो क्वेश्चन कवर हो गए, व्हाट इज अ डिसेंट और what is the difference between a dissent and protest. Second question है what is the role of social movement in any country. यहाँ पर आपके सामने लिखा हुआ है रोल ऑफ सोशल मूवमेंट, किसी भी कंट्री के अंदर सोशल मूवमेंट का रोल क्या होता है। तो जो सोशल मूवमेंट है उसका एम होता है changing some aspect of society. For example, example हमने लिया है आप ही की डायरी में से, आपकी जो डाटा है उसी में से लिया है। एक तो फ्रेंच रेवोल्यूशन का एग्जाम्पल आपने दिया है, जैसे उसमें मोनार्की के अगेंस्ट था व्हेन पीपल वर सफरिंग और डिप्रेस थे और वांटेड फ्रीडम एंड इक्वालिटी। ये सोशल मूवमेंट का एग्जाम्पल है कि जब फ्रेंच रेवोल्यूशन में जब लोग जो हैं परेशान हो चुके थे, मोनार्की से बहुत तंग थे। और दूसरा है इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जो ब्रिटेन में हुई थी और इसमें कॉमन आदमी इन्वॉल्व था, उनको सैलरी कम दी जाती थी और उनके साथ व्यवहार भी बहुत बुरा किया जाता था। तो ये दो एग्जाम्पल हमने इसके लिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is Emile Durkheim's view about social movement. वो क्या कहती है सोशल मूवमेंट के बारे में, तो वो कहते हैं कि इट कैन लीड टू, यानी जो सोशल मूवमेंट है वो कहते हैं कि डिसइंटीग्रेशन को लीड करेगा या डिसऑर्डर ऑफ सोसाइटी। उनकी सोच ऐसी थी कि ये जो है सोसाइटी का ऑर्डर सारा चेंज करेगा, डिसऑर्डर लेकर आएगा, या फिर साथ में क्या होगा इसमें जो एक तरीके से हम कह सकते हैं कि सोसाइटी की बेटरमेंट नहीं है, डिसइंटीग्रेशन हो जाएगा, उसको बिखेर के रख देगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर जो थियरी है रिसोर्स मोबिलाइजेशन की, जैसा कि मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है थियरी ऑफ रिसोर्स मोबिलाइजेशन, ये किसने दी है, तो इसको देने वाले कौन है, McCarthy and Zald, Z A L D Zald, ये दो नाम यहाँ पर मेंशन किए गए हैं। और इसी में है जैसे according to them how can a social movement be successful, वो कहते हैं कैसे हो सकता है। तो अगर एक पर्सन जो है वो एबल है टू मोबिलाइज रिसोर्सेस, रिसोर्सेस में क्या आते हैं, लोग, people, good leaders, economic resources and political support, ये सब की सब आ जाती हैं। तो इसमें अन्ना हजारे का भी आता है 2011 का, जब उन्होंने ऐसा किसी भी एक बड़े, बहुत बड़े आंदोलन का रूप तो दिया, लेकिन उसी की सेल्फ इंटरेस्ट नहीं था उनका कोई। कहने का मतलब क्या है, जब आप अपना सेल्फ इंटरेस्ट भी नहीं रखते लेकिन आप किसी आंदोलन को पार्टिसिपेट करने में, किसी आंदोलन को चलाने में सक्सेसफुल हो जाते हो, तो समझिए कि वो आंदोलन एक्चुअल में लोगों को भी अट्रैक्ट कर रहा है और सरकार का ध्यान भी खींच रहा है, लेकिन आपका स्वार्थ नहीं उसमें होना चाहिए। तो इसलिए कहते हैं कि एक सोशल मूवमेंट तब सक्सेसफुल होगा जब आपका उसमें कोई सेल्फ इंटरेस्ट ना छिपा हो। तो एग्जाम्पल इन्होंने अन्ना हजारे का दिया 2011 में, जब उन्होंने लोकपाल बिल को लेकर एक आंदोलन चलाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what does the theory of relative deprivation say about social conflict. जो थियरी है वो रिलेटिव डेप्रिवेशन वाली जो थियरी है वो सोशल कॉन्फ्लिक्ट के बारे में, जो सामाजिक द्वंद्व है उसके बारे में क्या कहती है। कहते हैं सोशल कॉन्फ्लिक्ट तब आती है when a social group feels that it is worse off than others around it. जब एक सोशल ग्रुप को लगता है भी ये तो उनके साथ तो बहुत बुरा अत्याचार हो रहा है, वो तो बहुत परेशान है लाइक, तो तब जो है हम इसको एक्सेप्ट करेंगे या इसको जो है तब हम इस सेंस में लेंगे। इसी से कनेक्टेड है, अगर थियरी ऑफ रिलेटिव डेप्रिवेशन की बात करें तो कौन से साइकोलॉजिकल फैक्टर्स हैं जो इंसाइट करते हैं या लोगों के अंदर सोशल मूवमेंट की जो फीलिंग लेकर आते हैं। तो जो साइकोलॉजिकल फैक्टर की बात की गई है वो है एक तो रेज और दूसरा है रिसेंटमेंट। रेज होता है एंगर, रिसेंटमेंट होता है जब आप किसी बात से सेटिस्फाइड नहीं होती तब आप ऐसा सोचते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what does Mancur Olson's book the logic of collective action say about social movement. यहाँ पर लिखा हुआ है मेनकर ओल्सन की जो बुक है लॉजिक ऑफ कलेक्टिव एक्शन, ये क्या कहती है सोशल मूवमेंट के बारे में। तो ये कहती है कि ये एक एग्रीगेशन है of rational individual actors pursuing their self interest, जिसमें जो है सब के सब अपने सेल्फ इंटरेस्ट यानी उनका जो स्वार्थ है वो छिपा हुआ है उसको लेकर ये काम कर रहे होते हैं ये लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो अनक्वाइट वुड्स है ये एक बुक का नाम है और इसको लिखने वाले कौन है, तो यहाँ पर जो आंसर है वो है Ramchandra Guha. Ramchandra Guha is the right answer. What initiative was taken by the government of India to create a balanced structure and quality in India's ecology? Ecology क्या होती है, इंडिया के एनवायरनमेंट को बेटर करने के लिए भारत की सरकार ने क्या कदम उठाया। तो यहाँ पर जो एक तो उन्होंने चलाया था प्रोग्राम वो था इंटीग्रेटेड गंगा कंजर्वेशन मिशन, जिसको हम कहते हैं नमामि गंगे, और दूसरा है स्वच्छ भारत अभियान। ये दो प्रोग्राम चलाए थे ताकि इंडिया के एनवायरनमेंट को थोड़ा बेटर बनाया जा सके।
बंगाल रिवोल्ट कब हुआ था, टाइम पीरियड हुआ था और किसके अगेंस्ट हुआ था? तो बंगाल रिवोल्ट हुआ था 1859 टू नाइन, 1859 टू 62, ये है 1859 टू 62। और किसके अगेंस्ट हुआ था? ये एक्चुअल में हुआ था इंडिगो प्लांटेशन सिस्टम के अगेंस्ट, इंडिगो प्लांटेशन सिस्टम के अगेंस्ट हुआ था। डेक्कन रॉयट्स की बात करें तो ये हुआ था 1857 में, और किसके अगेंस्ट था? मनी लेंडर्स के अगेंस्ट, मनी लेंडर्स के अगेंस्ट था ये। ऐसे ही जो है नक्सलाइट मूवमेंट हुआ था, वो कहाँ से हुआ था? From the region of Naxalbari 1967 में बंगाल में। थोड़ा सा चेंज आ गया इसमें पूरा ईयर का। और when did the first peasant, यानी जो किसानों की ऑर्गेनाइजेशन है वो फाउंड हुई थी, तो हम कहेंगे बिहार प्रोविंशियल किसान सभा थी वो, ये सबसे पहली थी, 1929 में आई थी। लेकिन इसके बाद सेकंड वन भी आई थी जिसे हम कहेंगे ऑल इंडिया किसान सभा 1936 में। तो एक हमारी आती है 1929 में, जो दूसरी आती है वो 1936 में, 1929 में आती है बिहार प्रोविंशियल किसान सभा, और दूसरी है हमारी ऑल इंडिया किसान सभा 1936 में। 1980 की अगर बात करें तो महात्मा गांधी ने कौन सी एसोसिएशन की स्थापना की थी, तो उसका जो नाम है वो है टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन 1980 में। टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन एक्चुअल में क्या है, बहुत कम चीज़ें हैं जो आपको दूसरे चैप्टर में कहीं मिलेंगी, because they are not concern with society, वहाँ कुछ और चीज़ें बताई हुई हैं, लेकिन यहाँ 1918 एग्जैक्ट ईयर बताया हुआ है। और 1926 में जो ट्रेड यूनियन एक्ट है वो पास हुआ था 1926 में, और किस पर्पस के लिए पास हुआ था वो भी आपको पता होना चाहिए। तो which provided for registration of trade unions and proposed some regulations. इसका मेन मोटिव क्या था, रजिस्ट्रेशन होना चाहिए ट्रेड यूनियंस का और कुछ रेगुलेशंस यानी कुछ कानून होने चाहिए जिसको हम फॉलो करें ताकि हमारा जो है सारा काम बिल्कुल ठीक ठाक से चले। तो बच्चों एक बात बता देता हूँ कि देखो एग्जामिनर के माइंड को तो आप नहीं पढ़ सकते, मैं भी नहीं पढ़ सकता, आप भी नहीं पढ़ सकते। हो सकता है वो आपसे कोई जनरल क्वेश्चन पूछ ले, इतने टिपिकल क्वेश्चंस ना पूछे। फिर भी आप डरिएगा मत, इससे पहले वाला पार्ट भी जो लिंक है वो मैं शेयर कर दूंगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और साथ में अगर आपको किसी और तरह की भी अभी रिक्वायरमेंट है तो आप कमेंट सेक्शन आपके लिए ऑलवेज ओपन है, आप जाके वहाँ मुझे कमेंट कर सकते हैं और अपनी रिक्वायरमेंट भी बता सकते हैं। लेकिन एक यही होता है, थोड़ा सा टाइमली बता दे तो मेरे लिए भी ईजी हो जाता है, नहीं तो बड़ा मुश्किल होता है। अब बाई चांस अब 1:30 का टाइम है रात का, और मैं सिर्फ इसीलिए कि मैंने कमिटमेंट किया था तो मुझे करना था, नहीं तो बच्चे कहते हैं कि सर कह देते हैं बट करते नहीं हैं। So I wish you all the very best, good luck, और आप बहुत अच्छे मार्क्स लेकर आएँ, यही मेरी आप एक जो है आपसे, आपसे भी रिक्वेस्ट है और गॉड से भी प्रे है। So thank you very much and have very nice day.